अंकिता बेटा चाही ठंडी हो गई गरम करके लिया बेटा और कितनी बार गरम करूँ अभी तो गरम करके लाई थी बेटा इस तरीके से कोई अपनी सासुमा से बात करता है बेटा चार दिन के लिए सासुमा आई है तेरे घर तो ऐसे रिस्पेक्ट करेगी बेटा अई अंकि यार ममा अभी बीजी हूं मैं मुझे डिश्टाम मत करो आपको दिखनी रहा मैं घर का काम कर रही हूं अरे बीटा कौन से घर के काम कर रही है तू अभी तो अपने फ्रेंड से बोल रही थी कि तिरे घर के सारे काम तो दो घंटे में खतम हो गए अब क्या रह गया बीटा आप चोरीश में मेरे फोन भी सुनते हो अनकीता हाँ ममा बेटा तुने मेरे कपड़े नहीं दुएं जिता आपके भी कपड़े थे गया ममा मुझे दिखे ही Niger नहीं उमहं वशाने मत दे की नहीं दिखे वाशिंग मशीन के बघल में तू रखे थे बीटा आई स्वियर ममा मेरे तो लगा ऐसे ही पड़े है किसी ठीक है बिटा तेरा प्यार तेरा चेहरे पर दीख रहा है इतना गुस्सा हो के तु प्यार से बात कर रही है यार मम्मी एक चाय को पचास बार गरम करने के लिए बोलो के तो इर्रीटेशन नहीं होगी कि गुस्सा नहीं आएगा क्या सामने वाले को करने वाले कर गए अदेने वाले पहाने दे गए बिटा ओडिशन वीडियो तो तुने खबका नहीं भेज दिया नहीं कोई बात नहीं बेटा तेरी गलती नहीं है आपको लगता मैं जूटी हूँ नहीं कोई कोई बात नहीं बेटा रहने दे यह बता बेक्की कहा ह अपने सारे काम दिखते हैं मेरे कोई काम नहीं दिखते हैं इतना वह तो आप खुद भी दो सकते हो ठीक है ना जवान हो अभी आप तो आपके जाओ भी की तो आगया बिटा है यह देख मुझे केसमिस खाने को दे रही है तेरी बीवी काजू खाने को दे रही है यह रिस्पेक्ट है बिटा कोई नहीं मम्मी मैं उसे बोलता हूं वो आगे से नहीं बोल पाएगा बिटा तु भी जोरू का गुलाम है बिटा आप तो तेरी ममा तेरी कूची नहीं रहे है नहीं तुझ्जी कूची नहीं पता मेरे साथ क्या क्या नहीं हो रहा दिन में आहिं